नमस्कार दोस्तों, GM Classes में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ gagan goyal। दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे 4 जनवरी से 11 जनवरी के बीच की सभी करंट अफेयर। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके साथ सभी करंट अफेयर के क्वेश्चनों को डीपली डिस्कस करते हैं और इस वीडियो की pdf के लिए आप हमारा telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो आइए बिना किसी देरी के देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, world braille day celebrated on which date, यानी कि वर्ल्ड ब्रेल डे किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन ए 4 जनवरी, ऑप्शन बी 5 जनवरी, ऑप्शन सी 3 जनवरी या फिर option D none of this, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो वर्ल्ड ब्रेल डे सेलिब्रेट किया जाता है वो आपका 4 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किस दिन? 4 जनवरी को हम वर्ल्ड ब्रेल डे सेलिब्रेट करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। दोस्तों इस दिन को जो सेलिब्रेट किया जाता है वो किया जाता है अवेयरनेस फैलाने के लिए कि जो हमारे पर्सन देख नहीं सकते उनके लिए जो अवेयरनेस फैलाई जाती है उसके लिए हम इस डे को सेलिब्रेट करते हैं। दोस्तों ये हमारे एक साइंटिस्ट थे लुइस ब्रेल, जिनका नाम था लुइस ब्रेल। दोस्तों ये देख नहीं सकते थे तो इसलिए इन्होंने एक ऐसी टेक्नोलॉजी को इन्वेंशन किया जिससे कि जो कोई पर्सन देख नहीं सकता वो उसको फील करके उस वर्ड को समझ सकता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, headquarter of IAEA is in which country, यानी कि हेडक्वार्टर ऑफ यानी कि IAEA के हेडक्वार्टर किस कंट्री में स्थित है। Option A Austria, option B Geneva, option C New York या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो IAEA है इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। क्या? इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी इसकी फुल फॉर्म होती है। और जो इसके हेडक्वार्टर हैं वो हैं आपके ऑस्ट्रिया में। कहाँ पे? वियना ऑस्ट्रिया में इसके हेडक्वार्टर स्थित हैं। तो आइए दोस्तों पहले थोड़ा IAEA के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों जो IAEA है इसको फाउंड किया गया था 29 जुलाई 1957 ईस्वी में इसको फाउंड किया गया था। और जो इसके हेडक्वार्टर हैं वो हैं वियना ऑस्ट्रिया के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और जो इसके मेंबर स्टेट हैं वो हैं 172 इसके टोटल मेंबर स्टेट हैं।
और दोस्तों आपके माइंड में ये क्वेश्चन बन रहा होगा कि इस समय ये न्यूज़ में किस लिए हैं। दोस्तों जो ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील साइन की गई थी उसके अगेंस्ट में जाके ईरान ने इसको बोला है कि हम, हम इस न्यूक्लियर डील के अगेंस्ट में जाकर यूरेनियम का यूज़ करेंगे। क्या यूरेनियम का यूज़ करेंगे, ये ईरान ने इस आई ए ई ए से बोला है। तो इस कारण जो हमारी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है इसलिए ये न्यूज़ में है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है recently who nominated as the member of Gavi board, यानी कि रिसेंटली यानी कि जल्दी में किस पर्सन को गावी बोर्ड के मेंबर के रूप में नॉमिनेट किया गया है। तो दोस्तों वो हैं हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन। कौन? डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि हमारे कौन है? Minister of health and family welfare के मिनिस्टर हैं। इनको जो गावी बोर्ड है यानी कि global alliance for vaccine and immunisation programme जो है उसका एज ए मेंबर इन्हें नॉमिनेट किया गया है। तो दोस्तों ये जो रिप्रेजेंट करेंगे ये करेंगे आपके south east area regional office को ये रिप्रेजेंट करेंगे। किसको? South east area regional office को ये रिप्रेजेंट करेंगे। तो आइए दोस्तों अब थोड़ा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जानते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में डब्ल्यू एच ओ के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों जो इसके हेडक्वार्टर हैं वो हैं जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और इसको जो फाउंड किया गया था वो किया गया था 7 अप्रैल 1948 ईस्वी को। दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन बन सकता है कि world health report, world health report किसके द्वारा रिलीज की जाती है? तो दोस्तों जो वर्ल्ड हेल्थ रिपोर्ट है उसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिलीज किया जाता है। किसके द्वारा? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। और दोस्तों जो इसके हेड हैं वो हैं टेड्रोस अधानोम, इसके हेड हैं, और सौम्या स्वामीनाथन जो कि एक इंडियन है, ये भी इसकी मेंबर हैं, और जेन एलिसन भी इसकी एक मेंबर हैं। और जो इसके फाउंडर स्टेट है वो कौन है? एक तो आपकी United State, United Kingdom, Turkey, Australia इसके फाउंडिंग मेंबर हैं। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the missed call faculty for LPG consumers launched in which city? यानी कि अभी एलपीजी कंज्यूमर्स के लिए एक मिस्ड कॉल फैसिलिटी चालू की गई है, किस सिटी के अंदर उसको लॉन्च किया गया? Option A Bhubaneswar, option B Delhi, option C Noida या फिर option D none of these. तो दोस्तों ये जो मिस्ड कॉल फैसिलिटी है इसको लॉन्च किया गया भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर। किसमें? भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर इसको लॉन्च किया गया। तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, इसका सही आंसर होगा। तो ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया? दोस्तों इसको लॉन्च किया ministry of petroleum and natural gas. कौन? Ministry of petroleum and natural gas के द्वारा इसको रिलीज किया गया। और जो मिनिस्टर थे वो कौन थे? हमारे धर्मेंद्र प्रधान इसके मिनिस्टर थे, जिन्होंने वर्चुअली इसको लॉन्च किया भुवनेश्वर यानी कि उड़ीसा से इसको लॉन्च किया। तो आइए अब थोड़ा ministry of petroleum and natural gas के बारे में जानते हैं। दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के जो हमारे मिनिस्टर हैं वो हैं कौन? धर्मेंद्र प्रधान। कौन? धर्मेंद्र प्रधान। और दोस्तों ये यूनियन स्टील मिनिस्टर भी हैं। कौन? जो धर्मेंद्र प्रधान है वो हमारे यूनियन स्टील मिनिस्टर भी हैं। और जो ministry of petroleum and natural gas है जो इसके हेडक्वार्टर हैं वो है शास्त्री भवन न्यू दिल्ली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। तो दोस्तों आइए अब थोड़ा उड़ीसा को मैप में देख लेते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत, इसमें ये रही आपकी जो रेड हो रही है ये आपकी उड़ीसा। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो उड़ीसा राज्य है वो आपका किस किस राज्य की बाउंड्री को टच करता है। कौन सा? जो उड़ीसा राज्य है वो हमारा किस किस राज्य की बाउंड्री को टच करता है। इधर हमारा अरब सागर पड़ेगा यानी कि अरेबियन सी, और इधर पड़ता है आपका बे ऑफ बंगाल यानी कि बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी इधर हमारी पड़ती है, और ये है हमारा उड़ीसा। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, first phase of vaccination will be provide to how many health care and frontline workers. दोस्तों अभी हमारी कंट्री में वैक्सीनेशन प्रोग्राम चालू होने वाला है, तो सबसे पहले जो वैक्सीन दी जाएगी वो दी जाएगी आपकी हेल्थ केयर और जो फ्रंटलाइन वर्कर हैं उनको इस वैक्सीन को दिया जाएगा। तो ये कितने फर्स्ट फेज में कितने health care and frontline workers को ये दी जाएगी? तो दोस्तों ये जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है इसके अकॉर्डिंग 3 करोड़ जो हमारे हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर हैं उनको इस वैक्सीन को दिया जाएगा। किसको? 3 करोड़ जो हमारे हेल्थ केयर वर्कर हैं और फ्रंटलाइन वर्कर हैं उनको इस वैक्सीन को दिया जाएगा। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है।
कि जो वैक्सीनेशन का फर्स्ट फेज है वो किस डेट से स्टार्ट किया जाएगा? किस डेट से? जनवरी 16 से, जनवरी 16 से। और दोस्तों रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक पोर्टल लॉन्च किया था जिसका नाम था कोविन। क्या? कोविन, जिसकी फुल फॉर्म होती है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क। तो दोस्तों इस पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम को एक्सप्लेन करने के लिए या फिर सारी डिटेल आपको इस पोर्टल पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिल जाएंगी। तो जो लॉन्च किया गया था वो था कोविन, जिसकी फुल फॉर्म होती है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which ministry decided to extend disability compensation to all serving employees, यानी कि जल्द ही में किस मिनिस्ट्री ने डिसाइड किया है कि वो डिसेबिलिटी कंपेंसेशन को बढ़ाने वाली है। Option A ministry of defence, option B ministry of home affairs या फिर option C ministry of personnel. तो दोस्तों ये जो मिनिस्ट्री है जिसने ये डिसेबिलिटी कंपेंसेशन को एक्सटेंड करने का डिसीजन लिया है वो है आपकी ministry of personnel public grievance and pension. जो इस मिनिस्ट्री का फुल नेम है वो है ministry of personnel public grievance and pension. इस मिनिस्ट्री के द्वारा डिसेबिलिटी कंपेंसेशन को बढ़ाने की बात की गई है। तो दोस्तों ये जो फ़ायदा पहुंचाएगी ये पहुंचाएगी उन पर्सन के लिए जो कि अपनी ड्यूटी पर रहते हुए यानी कि अपनी जॉब करते हुए वो डिसेबल हो जाते हैं, किसी कारणवश डिसेबल हो जाते हैं और फिर बाद में जॉब को ज्वाइन नहीं कर पाते। तो दोस्तों ये जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगी वो पहुंचाएगी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स यानी कि सीएपीएफ और बीएसएफ, सीआरपीएफ और सीआईएसएफ ये पर्सन यानी कि जो सोल्जर्स होते हैं हमारा, उनको सबसे ज़्यादा ये फ़ायदा पहुंचाएगी। तो दोस्तों आइए अब थोड़ा ministry of personnel public grievance and pensions के बारे में जानते हैं। दोस्तों इसको फाउंड किया गया था 1 अगस्त 1970 ईस्वी को इसको फाउंड किया गया था और जो इसके हेडक्वार्टर हैं वो हैं न्यू दिल्ली के अंदर। किसके अंदर? न्यू दिल्ली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और जो इसके ऑफिस होल्डर यानी कि मिनिस्टर जो हैं वो हैं आपके नरेंद्र मोदी जी और जितेंद्र सिंह इसके मिनिस्टर हैं। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, colonel Narendra Bul Kumar was the winner of which civilian award, यानी कि जो बुल कुमार थे हमारे वो किस सिविलियन अवार्ड के विनर थे? Option A Bharat Ratna, option B Padmashri, option C Padma Bhushan या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो नरेंद्र बुल कुमार थे वो आपके पद्मश्री अवार्ड के विनर थे। किसके? पद्मश्री अवार्ड के विनर थे।
तो आइए अब थोड़ा जो नरेंद्र बुल कुमार हैं इनके बारे में जानते हैं। दोस्तों इनकी इमेज आपको यहाँ स्लाइड में दिखाई दे रही है, ये हैं आपके नरेंद्र बुल कुमार। दोस्तों ये न्यूज़ में किस लिए हैं? इसलिए हैं क्योंकि 31 दिसंबर 2020 को इनका न्यू दिल्ली के अंदर देहांत हो गया। 31 दिसंबर 2020 को इनका देहांत हो गया और इनका जन्म 8 दिसंबर 1933 ईस्वी में रावलपिंडी पाकिस्तान के अंदर हुआ था। कहाँ? 8 दिसंबर 1933 ईस्वी में रावलपिंडी पाकिस्तान में इनका जन्म। और ये जो अवार्ड के विनर थे वो थे आपके पद्म श्री के। इन्हें कीर्ति चक्र भी दिया जा चुका है। तो आइए अब थोड़ा सिविलियन अवार्ड के बारे में जानते हैं। दोस्तों जो हमारा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है वो होता है आपका भारत रत्न, यानी कि जो पहले नंबर पर आता है वो है आपका भारत रत्न। और दूसरे नंबर पर जो हमारा सिविलियन अवार्ड आता है वो है पद्म विभूषण। क्या? पद्म विभूषण हमारा सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। और तीसरे नंबर पर जो आता है वो होता है आपका पद्म भूषण। क्या? पद्म भूषण हमारा थर्ड हाईएस्ट जो सिविलियन अवार्ड है। और चौथे नंबर पर आता है हमारा पद्म श्री। और जो आपके नरेंद्र बुल कुमार थे वो भी पद्म श्री के विनर थे। तो, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो आइए देखते हैं। Who laid the foundation stone of AIIMS Rajkot, यानी कि एम्स राजकोट का जो फाउंडेशन स्टोन है वो किसके द्वारा रखा गया? Option A PM Modi, option B Amit Shah, या फिर जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन उनके द्वारा, या फिर ऑप्शन डी यानी कि नन ऑफ दी. तो दोस्तों जो एम्स राजकोट का जो फाउंडेशन स्टोन रखा गया वो रखा गया हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो एम्स राजकोट है उसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया। तो आइए अब थोड़ा गुजरात के बारे में जानते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत और इसमें ये रहा आपका गुजरात। क्या? गुजरात। और यहाँ पर पड़ती है आपकी बंगाल, सॉरी अरब सागर, यानी कि अरेबियन सी हमारा यहाँ पड़ता है, अरेबियन सी पड़ता है इधर हमारा। और ये आपका यहाँ पर पड़ता है रन ऑफ कच्छ। क्या? रन ऑफ कच्छ। ठीक। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इस मैप में जो गुजरात स्टेट है वो हमारा किस किस स्टेट को टच करता है। या फिर चलो मैं ही बता देता हूँ, एक तो हमारा राजस्थान, एक मध्य प्रदेश और एक महाराष्ट्र। तो जो गुजरात है वो हमारा तीन स्टेट यानी कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की बाउंड्री को टच करता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who laid the foundation stone of Tihan IIT Hyderabad, यानी कि किसके द्वारा तिहान आईआईटी हैदराबाद का फाउंडेशन स्टोन रखा गया? तो दोस्तों वो है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर यानी कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, जो कि है हमारे रमेश पोखरियाल निशंक। कौन? रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा तिहान आईआईटी हैदराबाद का फाउंडेशन स्टोन रखा गया। ये है हमारे जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन है रमेश पोखरियाल निशंक। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, अभी जल्दी में एक नई मिनिस्ट्री का नाम चेंज कर कर मिनिस्ट्री बनाई गई है जिसका नाम है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो आप मुझे ये बताइए कि किस मिनिस्ट्री का नाम चेंज करके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन रखा गया है। और दोस्तों ये जो तिहान आईआईटी है इसकी फुल फॉर्म होती है India's first test bed autonomous navigation system. इसको जो आईआईटी हैदराबाद के अंदर है लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशंक, इनके द्वारा इसको तिहान यानी कि India's first test bed for autonomous navigation system को लॉन्च किया गया है तिहान आईआईटी हैदराबाद में। इसके द्वारा रमेश पोखरियाल निशंक जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which country abolished tampon tax on women sanitary, यानी कि किस कंट्री के द्वारा अभी एक टैम्पोन टैक्स को एबोलिश कर दिया गया। तो option A USA, option B China, option C India या फिर option D none of these. तो दोस्तों ये जो टैम्पोन टैक्स है वो जो एबोलिश किया गया वो किया गया आपका किसके द्वारा? लंदन यानी कि यूके के द्वारा इस टैक्स को खत्म किया गया। किसके द्वारा? लंदन यानी कि यूके के द्वारा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। दोस्तों जो टैम्पोन टैक्स है वो आपका जो वुमेन जो पीरियड टाइम पीरियड में यूज करती हैं उसके ऊपर जो प्रोडक्ट होते हैं उन प्रोडक्ट के ऊपर लगाए जाने वाले टैक्स जिसे हम टैम्पोन टैक्स के बारे में जानते हैं उसको एबोलिश कर दिया है। इसके ऊपर 5% का वैल्यू एडिड टैक्स यानी कि वैट लगाया जाता था जिसको अब यूके गवर्नमेंट ने ख़त्म यानी कि एबोलिश कर दिया है। इस तरह कुछ प्रोडक्ट होते हैं जो कि वुमेन्स के द्वारा पीरियड टाइम में यूज़ किए जाते हैं जिनके ऊपर लगने वाला जो 5% का वैट था उसको यूके गवर्नमेंट के द्वारा ख़त्म कर दिया गया है। तो दोस्तों आपसे अभी ब्रेग्जिट के बारे में क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि अभी 1 जनवरी 2021 से ही जो यूके है वो आपका यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया। कहाँ से? जो यूके है, ब्रिटेन है, वो यूरोपियन यूनियन से 1 जनवरी 2021 को अलग हो गया। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Union minister of earth and science inaugurated meteorological centre in which state और यूटीज, यानी कि जो हमारे union minister of earth and science है, कौन है हमारे, वो है हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन जी। इनके द्वारा एक मेट्रोलॉजिकल सेंटर को इनॉग्रेट किया गया किस स्टेट और यूटी के अंदर? Option A Delhi, option B Leh Ladakh, या फिर ऑप्शन सी लक्षद्वीप, या फिर option D none of this. तो दोस्तों ये जो मेट्रोलॉजिकल सेंटर को इनॉग्रेशन किया गया वो किया गया आपका लेह लद्दाख के अंदर। किसके अंदर? लेह लद्दाख के अंदर हमारा इस मेट्रोलॉजिकल सेंटर का उद्घाटन किया गया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि अब हमारी कंट्री में टोटल कितने मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स हैं। तो दोस्तों अभी जब इसका इनॉग्रेशन किया गया तो हमारे जो union minister of earth and science हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, उनके द्वारा बताया गया कि अब हमारी कंट्री में टोटल 28 मेट्रोलॉजिकल सेंटर हैं। तो आइए अब थोड़ा लेह लद्दाख के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत, इसमें ये रहा लद्दाख। और तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि लद्दाख किस किस स्टेट की बाउंड्री को टच करता है। तो दोस्तों जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश दोनों स्टेटों की बाउंड्री को हमारा जो लद्दाख है वो टच करता है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताइए कि जो लद्दाख हमारी यूनियन टेरिटरी है वो किस किस कंट्री के साथ अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करती है, यानी किस जो किस किस देश के साथ जो लद्दाख है वो अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who inaugurated Kochi Mangaluru gas pipeline, यानी कि किसके द्वारा कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया। तो दोस्तों वो है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। कौन? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे पहले तो जो कोची है उसकी आपको लोकेशन बता दूं, कोची आपका केरला के अंदर पड़ता है। कहाँ? केरला के अंदर कोची हमारा पड़ता है। और जो मैंगलुरु है वो पड़ता है आपका किसके अंदर? कर्नाटक के अंदर मैंगलुरु पड़ता है। तो जो आपसे क्वेश्चन बनेगा वो क्वेश्चन ये बनेगा कि ये जो पाइपलाइन है उसकी लेंथ कितनी है। तो दोस्तों ये जो पाइपलाइन है इसकी लंबाई है साढ़े चार सौ यानी फोर फिफ्टी किलोमीटर की। और दोस्तों साढ़े चार सौ से मुझे याद आया कि जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट रखा गया है वो कितना रखा गया है? 450 गीगावाट का टारगेट रखा गया है। कहाँ तक? 2030 तक हमें चार साढ़े चार सौ गीगावाट की जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो प्रोड्यूस करनी है। और आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि एलएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है। दोस्तों एलएनजी की फुल फॉर्म होती है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। क्या? लिक्विफाइड नेचुरल गैस एलएनजी की फुल फॉर्म होती है।
और दोस्तों जब पीएम मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया तो उन्होंने बताया कि जो कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन है, ये एक जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की one nation one gas grid वाली जो पॉलिसी है उसके अंडर में इसको लॉन्च किया गया। कौन सी policy? One nation one gas grid policy के अंडर में इस जो कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन है इसका इनॉग्रेशन किया गया। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए recently one nation one gas grid policy के अंडर में किस जगह पर या फिर कौन सी गैस पाइपलाइन का उद्घाटन पीएम मोदी के द्वारा किया गया? तो वो होगी आपकी कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन, जिसकी लेंथ है आपकी साढ़े चार सौ किलोमीटर, यानी कि फोर फिफ्टी किलोमीटर इसकी लेंथ है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, और दोस्तों आपको मैं इसमें और बता दूं कि ये जो गैस पाइपलाइन, जो कोची मैंगलुरु गैस पाइपलाइन है, इसको बनाया जा रहा है, इसमें जो कंपनी साथ देगी वो देगी गेल लिमिटेड। कौन सी? गेल लिमिटेड कंपनी इस गैस पाइपलाइन को बनाने में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का साथ देगी। और जो इसके सीईओ हैं वो हैं श्री मनोज जैन जी, जो गेल इंडिया है उसके गेल लिमिटेड है इसके सीईओ हैं। और जिसके हेडक्वार्टर हैं वो हैं न्यू दिल्ली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और उसको फाउंड किया गया था 1984 ईस्वी में, इसमें 1984 ईस्वी में। और दोस्तों 1984 से मुझे याद आ रहा है कि भोपाल गैस ट्रेजेडी जो भी हुई थी वो भी आपकी 1984 एडी में हुई थी। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो भोपाल गैस ट्रेजेडी 1984 ईस्वी में हुई थी उसमें कौन सी गैस रिलीज हुई थी, कौन सी गैस लीक हुई थी। और दोस्तों इस कंपनी के जो ओनर हैं वो हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 52.1% शेयर है, इसलिए जो गेल लिमिटेड है इसके ओनर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the F S S A I has capped the amount of trans fatty acid in oils and fats to 3% for which year. यानी कि जो एफ एस एस ए आई है, यानी कि food safety and standards authority of India है, इसके द्वारा जो हमारे फैटी एसिड और ऑयल्स हैं उनके अंदर उनकी परसेंटेज को कम करने के लिए 3% का टारगेट रखा गया है, वो किस ईयर तक का रखा गया है? ऑप्शन ए 2021, ऑप्शन बी 2020 या फिर ऑप्शन सी 2022 या फिर option D none of this. तो दोस्तों जो food safety and standards authority of India के द्वारा टारगेट रखा गया है 3% तक लाने का, वो रखा गया है पर 2021 तक। कब तक? 2021 तक इसका टारगेट रखा गया है।
तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि 3% का तो टारगेट 2021 तक है, लेकिन जो 2% का टारगेट है वो किस ईयर तक है? तो दोस्तों 2% का जो टारगेट रखा गया है, रखा गया है आपका 2022 तक इसका ये टारगेट रखा गया है। यानी कि, कि जो एफ एस एस ए आई यानी कि food safety and standards authority of India के द्वारा 2022 तक जो ट्रांस फैटी एसिड जो पाया जाता है ऑयल्स में या फिर फैट्स में, उसको 2% तक लाने का टारगेट रखा गया है। तो आइए अब थोड़ा एफ एस एस ए आई के बारे में जानते हैं। दोस्तों इसकी फुल फॉर्म तो आपको पता लगी गई होगी कि food safety and standards authority of India इसकी फुल फॉर्म होती है। इसको जो फाउंड किया गया था वो अगस्त 2011 ईस्वी में इसको फाउंड किया गया था। जो इसके हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली के अंदर, इसके अंदर न्यू दिल्ली के अंदर। और जो इसकी चेयरपर्सन है वो है रीता तेवतिया। कौन? रीता तेवतिया इसकी चेयरपर्सन है। और जो इसकी किस मिनिस्ट्री के अंडर में आपसे पूछा जा सकता है कि किस मिनिस्ट्री के अंडर में जो food safety and standard authority of India है वो वर्क करती है, तो दोस्तों वो करती है आपकी ministry of health and family welfare के अंडर में जो एफ एस एस ए आई है वो वर्क करती है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who released the national police K nine journal in New Delhi, यानी कि एक रिपोर्ट रिलीज की गई है किसके ऊपर? The national police K nine journal के ऊपर। तो ये किसके द्वारा रिलीज की गई? Option A PM Modi, option B Rajnath Singh, या फिर ऑप्शन सी अमित शाह, या फिर option D none of the. तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं जो national police K nine journal है वो आपकी जो इंडियन पुलिस के द्वारा डॉग्स यूज किए जाते हैं उनको लेकर इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है। तो दोस्तों इसको जो रिलीज किया गया है वो किया गया है अमित शाह जी के द्वारा, जो हमारे होम मिनिस्टर हैं यानी कि यूनियन होम मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है। और दोस्तों ये पहली बार है कि इस तरह का कोई पब्लिकेशन हमारी इंडिया के अंदर यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? Union home minister Amit Shah ji के द्वारा इसका इनॉग्रेशन इसको रिलीज किया गया अमित शाह जी के द्वारा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है former union minister Buta Singh related to which political party, यानी कि जो हमारे फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं, रह चुके थे बूटा सिंह, वो किस पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड थे? तो दोस्तों ये हैं आपके बूटा सिंह जी। तो किस जो पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड थे? ऑप्शन ए आईएनसी यानी कि Indian National Congress, option B NDA और ऑप्शन सी बीजेपी या फिर नन ऑफ।
तो दोस्तों जो हमारे बूटा सिंह थे ये आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिलेटेड थे। किससे? इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि आईएनसी से ये रिलेटेड थे। तो आइए अब थोड़ा बूटा सिंह और इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में जानते हैं। दोस्तों जो बूटा सिंह है ये हमारे मिनिस्टर ऑफ इंडिया भी रह होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया रह चुके हैं और गवर्नर ऑफ बिहार भी रह चुके हैं और चेयरमैन रहे थे ये national commission for the schedule caste के। 2007 से 2010 के बीच में ये चेयरमैन रहे थे, national commission for schedule caste के चेयरमैन रहे थे। तो आइए अब थोड़ा किसके बारे में, बूटा सिंह के बारे में हमने जान लिया, अब थोड़ा इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में जानते हैं। दोस्तों इंडियन नेशनल कांग्रेस को 1885 एडी में एस्टेब्लिश किया गया था किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। ए ओ ह्यूम के द्वारा इसको फाउंड किया गया था। तो दोस्तों आपसे जो क्वेश्चन बन सकता है वो ये बन सकता है कि बताइए जिस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस को एस्टेब्लिश किया गया था तो भारत के जो वायसराय थे वो कौन थे? तो उस समय जो भारत के वायसराय थे वो थे आपके लॉर्ड डफरिन। कौन? लॉर्ड डफरिन। जिस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाई गई थी उस समय लॉर्ड डफरिन इसके सॉरी जो इंडिया के वायसराय थे। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसका जो पहला सेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था और किसके द्वारा उसको चेयर किया गया। तो दोस्तों ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला सेशन है वो पहले पुणे में होना था। किसमें? पुणे में होना था, लेकिन बाद में उसको ट्रांसफर करके यानी कि बॉम्बे में कर दिया गया। जो, जो पहला जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था वो बॉम्बे में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के अंदर हुआ था और जो इसको चेयर किया था उसको चेयर किया था व्योमेश चंद्र बनर्जी यानी कि डब्ल्यू सी बनर्जी के द्वारा इसको चेयर किया गया था। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है world war orphan day celebrated on which date, यानी कि जो वर्ल्ड वार ऑर्फन डे है वो किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है। Option A six January, option B seven January, option D sorry C eight January या फिर ऑप्शन डी टेन जनवरी। तो दोस्तों जो वर्ल्ड वार ऑर्फन डे है वो आपका 6 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किस दिन? 6 जनवरी को world war orphan day celebrate किया जाता है। तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, इसका सही आंसर होगा। दोस्तों जो वर्ल्ड वार ऑर्फन डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है सिक्स जनवरी को। ये किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? तो अवेयरनेस फैलाई जा सके। जैसे कि आपका वर्ल्ड वार फर्स्ट हुआ था, वर्ल्ड वार सेकंड हुआ था, उसमें जो भी सैनिक मारे गए थे उनके जो घर में रहने वाले हैं, यानी कि मान लो किसी घर में कोई पर्सन अकेला कमाने वाला है और उसकी डेथ हो जाती है किसी वार के अंदर, यानी कि वर्ल्ड वार के अंदर उसकी डेथ हो गई, तो जो उसके छोटे-छोटे बच्चे हैं या फिर उसकी वाइफ है उनका कोई भी सहारा नहीं बचेगा। तो उनके लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। इसको वर्ल्ड वार ऑर्फन डे को सेलिब्रेट किया जाता है 6 जनवरी को। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, UK announced it had struck a deal with which country to maintain free movement to and from Gibraltar. यानी कि यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके जो है उसने एक अनाउंस किया है, यानी कि एक डील की है किस कंट्री के साथ में फ्री मूवमेंट को लेकर जिब्राल्टर के अंदर। दोस्तों आपको बता दूं, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि 1 जनवरी 2021 से जो यूके है वो आपका यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया। तो जिब्राल्टर जो है वो आपका यूके के अंडर में आता है। तो यहाँ पर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए एक कंट्री ने यूके के साथ डील साइन की है कि अगर आप उस कंट्री में जाते हैं तो आप जिब्राल्टर में आसानी से घूम सकते हैं, आपको अलग से वीज़ा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसके ऑप्शन है option A Germany, option B USA, option C France या फिर ऑप्शन डी स्पेन। तो दोस्तों वो जो कंट्री है वो है आपकी स्पेन। स्पेन के द्वारा यूके के साथ एक डील साइन की गई है कि हम जिब्राल्टर के अंदर अगर कोई टूरिस्ट घूमने को जाता है तो वो आराम से बिना किसी अलग वीज़ा के आराम से घूम सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा स्पेन। तो दोस्तों अब आइए थोड़ा यूरोपियन यूनियन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि यूरोपियन यूनियन में कितने मेंबर हैं टोटल। तो दोस्तों जो यूरोपियन यूनियन है उसके अंदर पहले टोटल 28 मेंबर थे। कौन? 28 मेंबर थे यूके को लगाकर। लेकिन 1 जनवरी 2021 से जो यूके है वो आपका यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया, तो इसलिए अब जो करंट में इसके मेंबर हैं वो हैं टोटल मेंबर 27 इसके करंट में टोटल यूरोपियन यूनियन के मेंबर हैं। कितने? 27, 27 मेंबर हैं टोटल यूरोपियन यूनियन के। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो यूरोपियन यूनियन है उसके हेडक्वार्टर कहाँ स्थित हैं? जो यूरोपियन यूनियन है उसके हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम के अंदर स्थित है। और जो यूरोपियन यूनियन है इसको फाउंड किया गया था 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। किसमें? 1 नवंबर उन्नीस सौ ईस्वी में इसको फाउंड किया गया था। और जो इसके फाउंडर हैं वो हैं Germany, France, Italy, Netherland, Belgium और लग्जमबर्ग के द्वारा इसको फाउंड किया गया था। तो आइए दोस्तों अब थोड़ा जिब्राल्टर के बारे में जानते हैं। दोस्तों ये है आपका जिब्राल्टर, ये रही हमारी प्यारी कंट्री भारत। तो सबसे पहले हम अपनी कंट्री के रेस्पेक्ट में जिब्राल्टर को देखेंगे। तो ये रहा आपका जिब्राल्टर और ये रही आपकी प्यारी कंट्री इंडिया। तो यही इंडिया, ये जिब्राल्टर। अगर हम जिब्राल्टर को पास से देखते हैं तो वो कुछ आपका इस तरह का दिखाई देता है। तो आपसे जो मैप बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है वो क्वेश्चन ये है कि जिब्राल्टर किस सी के किनारे स्थित है। जो जिब्राल्टर है दोस्तों वो आपका मेडिटेरेनियन सी के किनारे स्थित है। किसमें? मेडिटेरेनियन सी के किनारे स्थित है। और दोस्तों ये रही, ये रहा आपका स्पेन और ये रहा आपका स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। कौन सा? Strait of Gibraltar. तो आइए अब थोड़ा यूके के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों जब आपसे बात की जाती है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम, तो उसके अंदर कौन-कौन से स्टेट आते हैं? एक तो आता है आपका स्कॉटलैंड, एक आता है आपका इंग्लैंड, एक आता है वेल्स और एक आता है आपका आयरलैंड। किसना? आयरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, ये सभी आपके यूके के अंदर आते हैं। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Kempegowda international airport is in which state, यानी कि जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो आपका किस स्टेट में स्थित है? तो दोस्तों वो आपका है कर्नाटका के अंदर। किसके अंदर? कर्नाटका के अंदर। ये न्यूज में किस लिए है? न्यूज में इसलिए है दोस्तों, अभी जल्दी में इंडियन railway का जो साउथ और वेस्टर्न railway जोन है, कौन सा? साउथ वेस्टर्न railway जोन के द्वारा एक नई ट्रेन सर्विस स्टार्ट की गई है इस केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक। कहां से? देवान हाली से railway होल्ट है स्टेशन से, फ्रॉम कहां तक? कर्नाटका का जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहां तक। तो इसलिए जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसलिए न्यूज में है। तो दोस्तों ये रहा आपका प्यारा भारत, इसमें ये रहा आपका कर्नाटक। कौन सा? ये रहा आपका कर्नाटक। तो आपसे मैप बेस्ड क्वेश्चन में बन सकता है कि बताइए जो कर्नाटक है वो किस किस स्टेट की बाउंड्री को टच करता है। दोस्तों एक तो हो गया आपका महाराष्ट्र, एक होगा आपका गोवा, एक होगा आपका केरल, एक होगा तमिलनाडु, एक हो गया आंध्र प्रदेश और एक हो गया तेलंगाना। यानी कि 1 2 3 4 5 6, यानी कि जो कर्नाटका है वो हमारा 6 स्टेट की बाउंड्री को टच करता है। किसकी? 6 स्टेट, यानी कौन कौन से? महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जो स्टेट है, इन सभी की बाउंड्री को कर्नाटक हमारा टच करता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has allowed all shops and commercial establishments to operate round the clock all days of the week for the next 3 years. यानी कि किस स्टेट ने अलाउ कर दिया है कि सभी दुकानें और कॉमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट जो भी हैं वो सभी हफ्ते के यानी कि वीक के सातों दिन खुला करेंगे, और कब तक? नेक्स्ट 3 इयर्स तक। तो option A UP, option B MP, option C Karnataka या फिर option D none of these. तो दोस्तों ये जो स्टेट है वो है आपका कर्नाटका। कौन सा? कर्नाटका स्टेट के द्वारा इस तरह का कोई जो है वो लॉ लाया गया है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि किस लॉ में ये अमेंडमेंट किया गया है। तो दोस्तों ये है Karnataka shops and commercial establishment act 1961 के द्वारा इस जो ऑर्डर है उसको पास, पास किया गया है। किसमें? इसके ये जो ऑर्डर है वो Karnataka shops and commercial establishment act 1961 के द्वारा इसको पास किया गया है। और दोस्तों ये किया किस लिए गया है? क्योंकि दोस्तों कोविड नाइन्टीन के चलते सभी बेरोजगार हो गए हैं, जिस कारण जो अगर शॉप आपकी सभी यानी कि वीक में सभी दिन खुलेंगी तो जो ज़्यादा से ज़्यादा पर्सन है उनको रोजगार मिल सकता है और जो है आपकी डिमांड और सप्लाई भी बढ़ेगी। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, India inked a pact with which country to jointly prospect lithium in South America. यानी कि लिथियम को लेकर इंडिया ने किस कंट्री के साथ एक पैक्ट साइन किया है? तो दोस्तों वो है आपकी कौन सी? अर्जेंटाइन। कौन सी? अर्जेंटीना के साथ इंडिया ने पैक्ट साइन किया है। तो ये रहा अर्जेंटीना का फ्लैग, ये है अर्जेंटीना का फ्लैग। दोस्तों हम जो लिथियम के लिए डिपेंड थे वो थे चाइना के ऊपर, और जैसा कि आपको अभी पीछे के कुछ दिनों में या महीनों में दिखाई दे रहा है कि चाइना का जो अग्रेशन है वो लगातार दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है। तो इसलिए इंडिया ने अर्जेंटाइन के साथ एक लिथियम आयन को लेकर एक पैक्ट साइन किया है। और दोस्तों जो लिथियम आयन है वो हमारा बैटरी में, यानी जो लिथियम है वो आपका बैटरी में यूज किया जाता है। जैसे लैपटॉप की बैटरी हो गई या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं उनकी बैटरी हो गई, मोबाइल फोन होते हैं उनकी बैटरी होगी, इन सभी की बैटरी में इस लिथियम का यूज किया जाता है। तो दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन और बन सकता है कि जो अर्जेंटाइन है वो आपका थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसका? लिथियम का। तो फर्स्ट और सेकंड नंबर पर कौन है? तो दोस्तों फर्स्ट नंबर पर आपका चिली और सेकंड नंबर पर बोलीविया है। कौन सा? फर्स्ट नंबर पर चिली और सेकंड नंबर पर बोलीविया है, जो कि लिथियम के हाईएस्ट यानी कि सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करने वाली कंट्री है। तो आइए थोड़ा अब अर्जेंटीना, चिली और बोलीविया के बारे में जानते हैं। दोस्तों जो अर्जेंटीना की जो कैपिटल है वो है ब्यूनोस एयरेस। क्या? ब्यूनोस एयरेस। और जो इसके प्रेसिडेंट हैं वो है अल्बर्टो फर्नांडीज, इसके प्रेसिडेंट हैं। और जो करेंसी है वो है अर्जेंटाइन पीसो, इसकी करेंसी है। तो दोस्तों ये है आपका अर्जेंटीना। कौन? ये है आपका अर्जेंटीना और इसके पास में ये रहा चिली और ये रहा बोलीविया और ये है आपका अटलांटिक ओशियन यहाँ पर और ये है आपका पैसिफिक ओशियन। तो दोस्तों इसे आप अगर अपनी प्यारी कंट्री भारत के रेस्पेक्ट में देखना चाहते हैं तो वो ये है। ये रहा हमारा प्यारा भारत इंडिया और ये रहा आपका अर्जेंटाइन। तो हर किसी जो कंट्री है अगर हम उसे अपनी कंट्री के रेस्पेक्ट में देखते हैं तो हमें वो कंट्री अच्छे से याद हो जाती है। तो इसलिए आप भी अगर किसी कंट्री को देख रहे हैं तो उसके अपनी कंट्री के रेस्पेक्ट में देखना स्टार्ट कर दीजिए। तो आप देखेंगे कि वो कंट्री आपके माइंड में ज़्यादा समय तक के लिए सेटअप हो जाएगी। तो ये है आपका हमारा इंडिया और ये है आपकी अर्जेंटाइन यानी कि अर्जेंटीना। ये है साउथ पैसिफिक ओशियन और ये है साउथ अटलांटिक ओशियन। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ram Tirtham temple situated in which state, यानी कि राम तीर्थम टेम्पल किस स्टेट में सिचुएटेड है? Option A Telangana, option B Andhra Pradesh, option C Bihar या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो राम तीर्थम टेम्पल है वो आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहां पर? आंध्र प्रदेश में स्थित है राम तीर्थम टेम्पल। दोस्तों आप ये पूछेंगे कि ये न्यूज़ में किस लिए है। दोस्तों अभी यहाँ पर एक भगवान राम की मूर्ति को तोड़ दिया गया है, जिसको लेकर ये एक पॉलिटिकल मुद्दा बना हुआ है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि ये किस डिस्ट्रिक्ट में है आंध्र प्रदेश के? तो विजया अंगारम जो डिस्ट्रिक्ट है उसके डिस्ट्रिक्ट में आपका जो रामतीर्थम टेम्पल है वो स्थित है आंध्र प्रदेश के। इसमें आंध्र प्रदेश के विजयनगरम डिस्ट्रिक्ट में ये स्थित है और ये भगवान राम से रिलेटेड है। किससे? भगवान राम से ये रिलेटेड है जो रामतीर्थम आपका टेम्पल है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि आंध्र प्रदेश में हमारा रामतीर्थम टेम्पल स्थित है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है national meteorological conclave organised by, यानी कि जो नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव है वो किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराई गई? तो दोस्तों जो नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव है उसको सीएसआईआर के द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया। सीएसआईआर यानी कि council of scientific and industrial research, क्या? Council of scientific and industrial research के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज कराया गया।
दोस्तों आपसे अब सी एस I R के बारे में क्वेश्चन बन सकता है, तो आइए अब थोड़ा सी एस I R के बारे में जानते हैं। दोस्तों जो सी एस I R है उसको 1942 एडी में एस्टेब्लिश किया गया था। किसमें? 1942 एडी में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताइए जो इसके मिनिस्टर हैं यानी कि जो हेड हैं वो कौन है और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, किस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्कूल बैग पॉलिसी 2020 रिलीज्ड बाय, यानी कि जो स्कूल बैग पॉलिसी 2020 है वो किसके द्वारा रिलीज की गई? वो की गई आपकी एनसीईआरटी यानी कि national council of educational research and training के द्वारा जो स्कूल बैग पॉलिसी 2020 है उसको रिलीज किया गया। किसके द्वारा? एनसीईआरटी के द्वारा। तो दोस्तों आपसे अब क्वेश्चन बन सकता है कि एनसीईआरटी के बारे में, क्योंकि एनसीईआरटी अब न्यूज में है इसलिए एनसीईआरटी के बारे में आपसे क्वेश्चन बन सकता है। बच्चे क्या करते हैं कि बस क्वेश्चन पढ़ लिया, उसका आंसर देख लिया, उससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ नहीं देखते हैं। जब पेपर में क्वेश्चन आते हैं फिर ये बोलते हैं कि पता नहीं कहाँ कहाँ से क्वेश्चन दे देते हैं। दोस्तों अगर एनसीईआरटी न्यूज़ में है तो हमें एनसीईआरटी के बारे में कंप्लीट डिटेल जाननी होगी, जिससे कि अगर कोई उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनता है तो उसे हम आसानी से कर सकें। तो आइए जो एनसीईआरटी की फुल फॉर्म होती है वो होती है national council of educational research and training. इसको 1961 एडी में फाउंड किया गया था। किसमें? 1961 एडी में इसको फाउंड किया गया था। और जो इसके प्रेसिडेंट हैं यानी कि जो इसके हेड हैं वो है रमेश पोखरियाल निशंक, जो कि हमारे मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन है, और इसके हेडक्वार्टर आपके न्यू दिल्ली के अंदर है। किसके अंदर? न्यू दिल्ली के अंदर। और दोस्तों अब जो स्कूल बैग पॉलिसी 2020 है उसमें ये बोला गया है कि जो बच्चों के बैग का वेट है वो बच्चे के वेट का 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। किससे? 10% से ज़्यादा उनका जो बैग है उनका वेट नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीज़ आपकी स्कूल बैग पॉलिसी 2020 में बोली गई है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Pong dam situated in which state, यानी कि पोंग डैम किस स्टेट में सिचुएटेड है? Option A Gujarat, option B Haryana, option C Himachal Pradesh या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो पोंग डैम है वो आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कहां पर? हिमाचल प्रदेश में हमारा पोंग डैम स्थित है।
दोस्तों इसको आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि किस नदी पर स्थित है। जो आपका पोंग डैम है वो आपका हिमाचल प्रदेश के अंदर भी किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों वो है आपका रिवर ब्यास रिवर पर स्थित है। किस पर? रिवर, रिवर ब्यास पर ये स्थित है। किसमें? कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में ब्यास रिवर पर ये स्थित है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है इसका दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों इसको महाराणा प्रताप सागर डैम के नाम से भी जानते हैं। किससे? महाराणा प्रताप सागर डैम के नाम से भी जानते हैं। और दोस्तों ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है इंडिया की। और एक जो वेटलैंड है जो डिक्लेयर की गई है रामसर साइट के द्वारा भी एक रामसर वेटलैंड डिक्लेयर किया गया है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country started to buy food grains from India due to its attractive prices. यानी कि इस कंट्री में चावल के प्राइस बढ़ गए हैं तो इसलिए ये कंट्री चावल जो है हमारी कंट्री से खरीदना स्टार्ट कर दिया है। ये कंट्री कौन सी है? Option A China, option B Iran, option C Vietnam, option C none of this. तो दोस्तों ये जो कंट्री है ये है आपकी वियतनाम। कौन सी? वियतनाम कंट्री के द्वारा जो अभी इंडिया से इसको लेना स्टार्ट, यानी जो चावल है या फिर अनाज है उसको खरीदना स्टार्ट कर दिया गया है। ये है वियतनाम का फ्लैग। कौन सा? वियतनाम का फ्लैग है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है जो वियतनाम की कैपिटल है उसका नाम बताइए। तो दोस्तों जो वियतनाम की कैपिटल है वो आपकी हनोई, और जो इसकी करेंसी है वो वियतनामीज डोंग इसकी करेंसी है। और जो टोटल पॉपुलेशन बताई गई है वो है आपकी 9.55 करोड़, वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसकी पॉपुलेशन बताई गई है। और दोस्तों ये रही हमारी प्यारी कंट्री इंडिया, और इसके रिस्पेक्ट में आप वियतनाम को देखेंगे तो ये है आपका, यहाँ पे पड़ेगा आपका वियतनाम। और अगर हम वियतनाम को पास से देखते हैं तो कुछ आपका वियतनाम इस तरह का दिखाई पड़ता है। तो ये है आपका वियतनाम, इधर पड़ता है आपका साउथ चाइना सी, ये आपका लाओस, इधर थाईलैंड, ये आपका कंबोडिया और ये पर आपका चाइना। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest floating solar energy project in the world is to be constructed at which dam. तो आपसे ये पूछ रहा है कि जो largest floating solar energy project है वर्ल्ड का वो किस डैम पर बनाया जा रहा है। तो दोस्तों वो है आपका ओमकारेश्वर डैम। कौन सा? ओमकारेश्वर डैम के ऊपर इस largest floating solar energy project को लगाया जा रहा है। तो इसका जो आंसर है वो है ओमकारेश्वर डैम। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो ओमकारेश्वर डैम है वो उसकी पावर कितनी है। तो उसकी पावर आपकी 600 मेगावाट की उसकी टोटल पावर है, और ये मध्य प्रदेश भोपाल के अंदर खांडवा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। कहाँ? Khandwa district of Bhopal and of Madhya Pradesh, यानी कि मध्य प्रदेश की भोपाल में खांडवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये आपका स्थित है।
तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दोस्तों आपसे ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो ओमकारेश्वर डैम है वो आपका किस नदी पर बना हुआ है? तो दोस्तों वो बना हुआ आपका नर्मदा, नर्मदा रिवर पर ये जो ओमकारेश्वर डैम है वो बना हुआ है। तो आइए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Sabari river is a tributary of which river, यानी कि साबारी रिवर जो है वो किस रिवर की ट्रिब्यूटरी है? Option A Godavari, option B Ganga, option C Krishna या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो साबरी रिवर है वो आपकी गोदावरी रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है। किसकी? गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी है साबरी रिवर जो है। और ये आपकी कहां पर है? उड़ीसा के अंदर ये साबरी रिवर है। जो साबरी रिवर है वो गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी है और किसके अंदर है ये? उड़ीसा स्टेट के अंदर है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो साबरी रिवर है उसका दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों जो साबरी रिवर है उसको हम कोलाब रिवर के नाम से भी जानते हैं। किससे? कोलाब रिवर के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों आइए अब थोड़ा उड़ीसा के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत और इसमें ये रहा आपका उड़ीसा। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो उड़ीसा है वो हमारा किस किस स्टेट को टच करता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the national centre for polar and ocean research is in which state, यानी कि जो नेशनल सेंटर है for polar and ocean research के लिए वो किस स्टेट के अंदर है? Option A Himachal Pradesh, option B Ladakh, option C Goa या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो आपका national centre for polar and ocean research है वो आपका किसके अंदर स्थित है? वो आपका गोवा के अंदर स्थित है। किसके अंदर? गोवा के अंदर। तो दोस्तों जो national centre for polar and ocean research है ये किस लिए यूज किया जाता है? दोस्तों ये यूज किया जाता है हमारे जो अंटार्कटिक में हमारे जो साइंटिफिक स्टेशन है उनको हैंडल करने के लिए इसको यूज किया जाता है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है जो अंटार्कटिक में हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं वो कौन-कौन से जो रिसर्च स्टेशन है वो कौन-कौन से हैं? दोस्तों हमारे तीन स्टेशन अंटार्कटिक के अंदर स्थित हैं। कौन-कौन से? नंबर एक दक्षिण गंगोत्री, कौन सा? दक्षिण गंगोत्री। दूसरे नंबर पर है आपका कौन सा? भारती, भारती। नंबर तीन पर है आपका मैत्री। और दोस्तों आपको बता दूं जो अब करंटली हमारे वर्क कर रहे हैं वो केवल भारती और मैत्री ही वर्क कर रहे हैं। जो दक्षिण गंगोत्री है उसको डीकमीशन कर दिया गया था। और दोस्तों दक्षिण गंगोत्री को जो हमारी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुकी थी इंदिरा गांधी, उनके द्वारा इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Deepor lake situated in which state, यानी कि दीपोर लेक किस स्टेट में सिचुएटेड है? Option A Tripura, Option B Manipur, option C Assam या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो दीपोर लेक है वो हमारी असम स्टेट में स्थित है। किसमें? असम स्टेट के गुवाहाटी सिटी में ये हमारी स्थित है। जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन, आपके माइंड में क्वेश्चन बन रहा होगा कि इस समय जो दीपोर लेक है वो न्यूज़ में किस लिए है। दोस्तों अभी ये अकेली एक वेटलैंड साइट है असम के अंदर, जिसके जो मछली पकड़ते हैं, जो मछुआरे होते हैं, उन पर रोक लगा दी गई है असम गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसलिए दीपोर बील जो लेक है वो हमारी न्यूज़ में है। कहाँ पर? जो असम की गुवाहाटी सिटी है, गुवाहाटी सिटी के भी कामरूप डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये हमारी दीपोर बील बील जो लेक है वो स्थित है। तो आइए अब थोड़ा असम की बारे में जान लेते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत और इसमें ये रहा आपका असम। तो इसमें भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो असम है वो किस किस स्टेट के साथ अपनी बाउंड्री को टच करता है, किस किस स्टेट के साथ अपनी बाउंड्री को टच करता है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Sagarmala sea pipeline services launched by which ministry, यानी कि जो सागरमाला सी पाइपलाइन सर्विस है वो किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई। दोस्तों उसको लॉन्च किया गया ministry of ports shipping and waterways के द्वारा। किसके द्वारा? Ministry of port shipping and waterways के द्वारा इसको रिलीज किया गया, सॉरी लॉन्च किया गया। दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताइए कि जी अभी जो ministry of port shipping and waterways का जो नाम चेंज कर कर ये रखा गया था, तो किस मिनिस्ट्री का नाम चेंज करके ministry of port shipping and waterways रखा गया है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है according to Shiv Sena the new name of Aurangabad city is, यानी कि शिवसेना औरंगाबाद सिटी का नेम क्या करना चाहती है। तो दोस्तों जो औरंगाबाद सिटी का नया नाम रखने की बात की जा रही है वो की जा रही है सामाजी नगर। कौन? सामाजी नगर औरंगाबाद सिटी का नया नाम रखने की बात की जा रही है। तो आइए अब थोड़ा औरंगाबाद सिटी के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों जैसे कि अब आपकी औरंगाबाद सिटी न्यूज़ में है, तो इससे रिलेटेड जो हिस्ट्री क्वेश्चन है वो आपको आने वाले पेपर में मिल सकते हैं। जैसे कि जो औरंगाबाद सिटी है उसका नाम किसके द्वारा बदला गया था। दोस्तों जो मुगल एम्परर थे उन्होंने फतेहनगर सीकरी को, सॉरी फतेहनगर को अपनी राजधानी बनाया और उसका नाम बदलकर औरंगाबाद कर दिया। तो आपसे दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है कि जो किस एम्परर के द्वारा या किस राजा के द्वारा औरंगाबाद सिटी नाम रखा गया या फिर इसका नाम पहले कैसा था। फिर आप बोलते हैं कि देखो हमने तो हिस्ट्री में पता ना कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों ये सब क्वेश्चन न्यूज़ में होते हैं, उनसे रिलेटेड ही हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी के क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप इस तरीके से करंट अफेयर को पढ़ना चालू कर देंगे तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप कहीं भी करंट अफेयर में मार नहीं खाएंगे। तो दोस्तों ये जो संभाजी नगर नाम करने की बात की गई है औरंगाबाद का, वो की गई है शिवसेना के द्वारा। और जो औरंगाबाद है उसको जो चेंज किया गया था मुगल एम्परर औरंगजेब के द्वारा, इसका नाम चेंज किया गया था फतेहनगर से लेकर। और दोस्तों जो संभाजी हैं वो हमारे छत्रपति शिवाजी के सबसे एल्डेस्ट यानी कि सबसे बड़े बेटे का नाम था संभाजी नगर। तो आपसे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि शिवाजी के बड़े बेटे का नाम क्या था, वो था दोस्तों आपका संभाजी नगर। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है IIM Sambalpur situated in which state and UTs, यानी कि जो आईआईएम यानी कि Indian Institute of Management Sambalpur है वो किस स्टेट या फिर यूटी में स्थित है। Option A Orissa, option B Gujarat, option C UP या फिर option D none of this. तो दोस्तों जो आईआईएम संबलपुर है वो आपका उड़ीसा में स्थित है। कहां पर? उड़ीसा में स्थित है। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो आईआईएम संबलपुर है वो किस डैम के किनारे स्थित है। तो दोस्तों जो आईआईएम संबलपुर है वो आपका हीराकुंड डैम के पास में स्थित है। हीराकुंड डैम के पास में स्थित है, जो कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट अर्थन डैम है। कौन सा? जो हीराकुंड डैम है वो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट अर्थन डैम है। और दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो हीराकुंड डैम है वो आपका किस स्टेट में स्थित है, वो है आपका उड़ीसा में स्थित। और किस नदी पर स्थित है, तो वो है आपका महानदी रिवर पर आपका हीराकुंड डैम स्थित है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the year 2020 was the eighth warmest since 1901 report release by which organisation. दोस्तों यहाँ मिस्टेक हो गई है थोड़ा टाइपिंग में, यहाँ पर 1901 आएगा, यानी कि 2020 को सबसे इनकी एट्थ वार्मेस्ट ईयर घोषित किया गया है किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा? तो दोस्तों वो किया गया है आईएमडी यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा 2020 को एट्थ वार्मेस्ट ईयर घोषित किया गया है। दोस्तों जो एट्थ वार्मेस्ट ईयर है वो आपका न्यू दिल्ली में 1901 से एट्थ वार्मेस्ट ईयर घोषित किया गया, लेकिन ये 2016 से कम वार्मेस्ट था, यानी कि 2016 अब तक का सबसे वार्मेस्ट ईयर रह चुका है। इसका 1901 से लेकर 2020 तक 2016 सबसे वार्मेस्ट ईयर था और 2020 आठवें नंबर का वार्मेस्ट है।
तो आइए अब थोड़ा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में जानते हैं। दोस्तों जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसको फाउंड किया गया था 1875 एडी में और इसके हेडक्वार्टर हैं वो मौसम भवन लोधी रोड न्यू दिल्ली के अंदर है। और दोस्तों ये जो काम करती है वो ministry of earth and science के अंडर में ये काम करती है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Yakshagana is celebrated in which state, यानी कि यक्षगान एक सेलिब्रेट एक डांस फॉर्म होती है, वो किस स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? Option A Karnataka, option B Telangana, option C Goa या फिर ऑप्शन डी वेस्ट बंगाल। तो दोस्तों जो यक्षगान है उसको सेलिब्रेट किया जाता है कर्नाटका के अंदर। किसके अंदर? कर्नाटका के अंदर। और दोस्तों ये न्यूज़ में किस लिए है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी एक पर्सन इसको परफॉर्म करते करते उसकी स्टेज पर ही डेथ हो गई, तो इसलिए जो यक्षगान है वो हमारा न्यूज़ में है। ये कहाँ मनाया जाता है? कर्नाटका के अंदर मनाया जाता है। कुछ इस तरह का देखो आपका इसमें डांस परफॉर्म किया जाता है, इस तरह की ड्रेस पहनकर, यानी कि यम के रूप में इसको माना जाता है। तो आइए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Pravasi Bharatiya Divas celebrated on which date, यानी कि प्रवासी भारतीय दिवस किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है? Option A 9 January, option B tenth January, option C eleven January या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो प्रवासी भारतीय दिवस है वो आपका 9 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किसको? 9 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है हमारा प्रवासी भारतीय दिवस। और दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो 2021 का जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया वो हमारा कौन सा एडिशन था? तो दोस्तों वो हमारा सोलहवें नंबर का एडिशन था। और दोस्तों आपसे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि प्रवासी भारतीय दिवस मनाया क्यों जाता है? तो दोस्तों इस दिन 1915 में जो हमारे महात्मा गांधी जी थे वो रिटर्न हुए थे साउथ अफ्रीका से। कहाँ से? साउथ अफ्रीका से रिटर्न हुए थे इंडिया के लिए, और उन्होंने इंडिया के अंदर अपनी जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसको स्टार्ट किया था। तो इस दिन को हम प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं। और जो इस साल की थीम रखी गई है वो है कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। इस साल की जो प्रवासी भारतीय दिवस 2021 है उसकी थीम रखी गई है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Suva Syria mission related to which country, यानी कि सुवा सीरिया जो मिशन है वो किस कंट्री से रिलेटेड है? Option A Nepal, option B Sri Lanka, option B China या फिर ऑप्शन डी पाकिस्तान। तो दोस्तों ये जो मिशन है वो आपका श्रीलंका से रिलेटेड है। किससे? श्रीलंका से रिलेटेड है।
दोस्तों, इस मिशन के तहत इंडिया श्रीलंका को फ्री में जो आपकी एम्बुलेंस सर्विस है वो प्रोवाइड कराएगा। कौन सी? जो जो सुवा सीरिया मिशन है इसके अकॉर्डिंग जाकर जो इंडिया है वो श्रीलंका को फ्री में आपकी जो एम्बुलेंस सर्विस है वो प्रोवाइड कराएगा कोविड नाइन्टीन के चलते, वहाँ पर जो हेल्थ सेक्टर है उसको सुधारने के लिए। और दोस्तों आइए अब थोड़ा श्रीलंका के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों जो श्रीलंका की कैपिटल है एक तो कोलंबो है, एक है श्री जयवर्धना कोट्टे, श्री जयवर्धनापुरे कोट्टे। और जो श्रीलंका की करेंसी है वो है श्रीलंका रुपीज। कौन सी? श्रीलंकन रुपी इसकी कैपिटल है। और जो प्रेसिडेंट है वो है गोटबाया राजपक्षे, इसके जो प्रेसिडेंट हैं। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो एडम ब्रिज है वो आपका किस किस कंट्री के बीच में है। दोस्तों ये है आपकी प्यारी कंट्री इंडिया यहाँ पर, और ये है श्रीलंका। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में आपका एडम ब्रिज स्थित है। और दोस्तों इसको ही हम राम सेतु के नाम से जानते हैं। किसको? एडम ब्रिज को ही हम राम सेतु के नाम से जानते हैं। और दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि इंडिया और श्रीलंका को कौन सी स्ट्रेट अलग करती है। दोस्तों तो पाक स्ट्रेट है, पाक स्ट्रेट है वो आपकी इंडिया और श्रीलंका को अलग करती है। तो इस तरीके से आपसे ज्योग्राफिकल भी क्वेश्चन बन सकते हैं क्योंकि श्रीलंका हमारी न्यूज़ में है। तो आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कामधेनु गाऊ विज्ञान प्रचार प्रसार exam organised by which organisation, यानी कि एक एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है, कौन सा? कामधेनु गाय विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जाम। तो किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? दोस्तों इसको किया जा रहा है राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के द्वारा इसको जो ऑर्गेनाइज है वो कराया जा रहा है। दोस्तों इस एग्जाम में आपसे जो आपकी गाय होती हैं उनको बढ़ाने कर बात की जाएगी, यानी कि जो हमारी जो नेशन एक होती है, देखो आपने सुना होगा, अगर आप गांव से रिलेटेड हो थोड़े बहुत, आपने एक सुना होगा कि देसी गाय या फिर अमेरिकन गाय। तो दोस्तों इस एग्जाम के थ्रू जो हमारी देसी गाय के नाम से जिनको गाँवों में जाना जाता है उनको बढ़ाने को लेकर बात की गई है। और दोस्तों ये एग्ज़ाम आपका 25 फरवरी 2021 को होने वाला है। इसको 25 फरवरी 2021 को इसको कंडक्ट कराया जाएगा। किसके द्वारा? राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के द्वारा। और दोस्तों इस एग्ज़ाम के थ्रू जो सभी पर्सन हैं उनके अंदर जो हमारी इंडियन गाय होती हैं उनको रख रखाव, उनके बचाव या उनकी संख्या में बढ़ावा करने के लिए इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जा रहा है। तो आइए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है World Hindi Day celebrated on which date, यानी कि वर्ल्ड हिंदी डे किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है? Option A ninth January, option B tenth January, option C eleventh January या फिर option D none of these. तो दोस्तों जो आपका वर्ल्ड हिंदी डे है वो आपका 10 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किसको? 10 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। तो दोस्तों जो वर्ल्ड हिंदी डे है उसको ध्यान में रखते हुए मुझे जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनके द्वारा कही हुई एक बात याद आ जाती है। तो दोस्तों उन्होंने ये कहा था कि कोई कंट्री अगर अपनी लैंग्वेज पर गर्व नहीं करती है तो उस कंट्री का जो लिटरेचर है या फिर एजुकेशन लेवल है वो कभी भी एडवांस नहीं हो सकता। जैसा कि जो इंडिया के पर्सन हैं वो हिंदी बोलने में थोड़ा हिचकिचाते हैं, इंग्लिश का इंग्लिश बोलने में अपना प्राइड समझते हैं वो, लेकिन हिंदी बोलने में थोड़ा हिचकिचाते हैं। लेकिन आपने अगर किसी अलग कंट्री के बारे में देखा होगा तो वो दोस्तों अपनी कंट्री को बोलने में कभी भी नहीं शर्माते हैं, जो अपनी कंट्री की जो लैंग्वेज है उसको बोलने में कभी भी नहीं शर्माते हैं। तो दोस्तों इस बात को ध्यान में देते हुए मुझे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कही हुई ये बात याद आ जाती है, जिसको मैंने यहाँ स्लाइड पर भी लगाया हुआ है। तो आइए अब देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है national road safety week 2022 celebrated in which month, यानी कि जो नेशनल रोड सेफ्टी वीक है 2022 का, सॉरी यहाँ 2021 होगा, 2022 गलती से मिस्टेक से टाइप हो गया है। तो जो नेशनल रोड सेफ्टी वीक 2021 है वो आपका किस डेट को सेलिब्रेट किया जाएगा, यानी किस मंथ में सेलिब्रेट किया जाएगा। तो दोस्तों जो आपका नेशनल रोड सेफ्टी वीक 2021 है वो आपका 11 जनवरी से लेकर 17 जनवरी के बीच में वो आपका सेलिब्रेट किया जाएगा। किसमें? 11 जनवरी से 17 जनवरी के बीच में इस वीक को सेलिब्रेट किया जाएगा। दोस्तों हमारी कंट्री में लगभग हर साल 5 लाख के लगभग एक्सीडेंट होते हैं। कितने? 5 लाख, जिसमें कि लगभग 1.5 लाख की लगभग हर साल मृत्यु हो जाती है। कितने की? लगभग 1.5 लाख लोगों की हर साल मृत्यु हो जाती है। और दोस्तों ये डाटा वो है जो कि हमारी ministry of road transport and highways के द्वारा रिलीज किया गया है। तो इसके बारे में ही अवेयरनेस फैलाने के लिए इस वीक को सेलिब्रेट किया जाता है। कब से कब तक? 11 जनवरी से 17 जनवरी तक।
तो दोस्तों, आज की वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, इस वीडियो की pdf के लिए आप हमारा telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप comment section में ज़रूर बताएं, हम आपके डाउट को कंप्लीट रूप से सॉल्यूशन ढूंढने का बिल्कुल प्रयास करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद।